हाई गाईज वेलकम बेक टू मैं चैनल सी आर किचन ब्लोग्स तो गाईज आज हम सेमी ओटोमेटिक मशीन में फुली ओटोमेटिक मशीन की तरह कपड़े दोएंगे और वैसे तो सभी दो लेते हैं आज मैं आपको कुछ अलग तरीका बताऊंगी अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो प्रसंद आए तो लाइक करें शेयर करें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले ताकि आपको नया वीडियो सबसे पहले मिले तो सबसे पहले देखिए गाईज ये कपड़े हम अलग छाट लेंगे जो साफ कपड़े हैं सफेद ये छाट ही लेते हैं और ये डार्क कलर वारे कपड़े और थोड़े से जो ज्यादा गंदे है वो अलग कर लेंगे तो इस तरह से दो इस्सों में कपड़ों को छाट लेंगे अगर ज्यादा है तो तीन इस्सों में कर लें तो सबसे पहले मसीन में पानी बरेंगे और पान है और कपड़ों के इसाब से ही इसमें सरफ डालना है मैंने चार चमच सरफ डाल दिया है और अब एक बार मशीन को चला देंगे सरफ को मिक्स कर देंगे ये तरीका तो सेम है लेकिन इससे आगे जो तरीका है वो कुछ अलग है वो आप जरूर देखना वीडियो को पूरा दे तो इनको एक बार बस पानी में निकालना ही होता है ये ज्यादा गंदे नहीं होते इसलिए मैं ये तरीका आज आपके साथ सेर कर रही हूं तो एक राउंड लग चुका है मसीन में और ये देखिए सबसे खास बात ये है तो ये देखिए कपड़े जो है बिलकुल अलग अ नहीं हुआ है ये देखिए अलग-अलग कपड़े पड़े हैं इस तरह से पानी मसीन में पूरा बरने से कपड़े आपस में उलज पुलज नहीं होंगे और दबाने भी ने चाहिए दबाने से भी उलज जाते आपस में तो ये देखिए मैं कपड़े निचोड निचोड कर करके और ड्रायर में डाल रही हुशीदा जैसा कि एक तरीका पहले भी मैंने शेयर किया था उसमें मैंने ड्रायर में निचोड के बाहर निकाले थे उसी तरह से मैं ड्रायर में डाल रही हूँ लेकिन ये तरीका कुछ अलग है और कपड़ा जो है हर कपड़ा खुला करके डालेंगे अच्छे से खोल करके डालना है कपड़े को तो ये देखिए मैं हर कपड़ा खोल करके डाल रही हूँ ताकि कपड़े की गांठ ना बने, सल्वटे ना पड़े और जो प्रोसेस हम करने वाले हैं फुली ओटोमेटिक वाला, तो वो भी आसानी से हो जाए और पूरा सरफ का पानी निकल जाए इसलिए मैं खोल खोल करके कपड़े डाल रही हूँ इसके अंदर तो सारे मैंने चोड़ लिए हैं, ये देखिए अब देखिए इसमें मैंने खुला पानी डाल दिया है साथ में पानी चला रखा था पहले भी और एक बार मैं पूरा पानी इस तरह से दबा दबा करके निकाल दूँगी जो पहले सरफ वाला है वो निकाल दूँगी और खुला पाने डाल दिया, ये देखिए कितना खुला पाने डाला है मैंने, अब देखिए, एक बार बंद करके, दो मिनिट के लिए ड्रायर को गुमा देंगे, सिर्फ दो मिनिट के लिए गुमाएंगे और पानी को बंद कर देंगे, तो ये देखिए, दो मिनिट हो चुक यह देखिए पूरा खुला पानी मैंने दुबारा से डाल दिया है और अब देखिए पूरा राउंड लगाएंगे और साथ में पानी चलता रहेगा एप को ओन रखना है तो यह देखिए शुरू में शरप का पानी आ रहा है और थोड़ी देर बाद देखिए यह टूंटी जो है जब तक चलानी है तब तक साथ पानी ना निकले तो यह देखिए अब मैं टूंटी जो है बंद कर दूंगी पानी वाली यह देखिए और अब इसमें जो पानी बचा है सरफ वाला इसमें डाल देंगे जो बाकी कपड़े बचे हैं वो जो भी जितने भी हैं एक बार करके दोवे जो सारे कपड़े मैं इसमें डाल देती हूं लोवर बगेरा है पैंट है ये कलडर चुटने वाले हो इन इसमें देखे मैं आपको एक कपड़े दिखारी हूं कितने शाफ हैं कैसे हैं वो आप खुद देख लेजिए ये देखिए कितनी अच्छे से clean हो गए है और बिल्कुल भी चिपचिपा पन नहीं लग रहा है अगर सरफ नहीं निकलेगा कपड़ों से तो कपड़ों में चिपचिपा पन लगेगा हाथ लगाने से ही चिकना चिकना सा चिपचिपा सा मैसूस होगा तो ये क कपड़े अच्छे से निखर चुके हैं इनमें बिल्कुल भी शरफ नहीं रहा है ये आप देख सकते हो कितने clean हो चुके हैं कपड़े ये देखिए तो अगर कम गंदे कपड़े हैं तो आप ऐसे दो सकते हैं और अब इदर भी एक round लग चुका है और ये पानी निकाल दें जो बने पहले कपड़े दोए हैं और अब दुबारा से पानी बर देंगे वो पानी निकल चुका है और कपड़ों के उपर तक पानी बरना है और एक round दुबारा से लगा देंगे जितना भी सरफ है या गंदगी रह चुकी है वो दुबारा round लगाने से अच्छे से साह हो जाएगी तो थोड़ी देर बाद ये देखिए मैं आपको दिखाती हूं बिल्कुल भी इनके अंदर गंदगी नहीं बची है ये देखिए कितना साफ पानी है बिल्कुल भी color change नहीं हुआ है तो अब देखिए मैं इसके अंदर निचोड निचोड करके सारे कपड़े डाल लूँगे ड्राइर में और ये आप देख सकते हैं कितना साफ पानी निकल रहा है अच्छे से क्लीन हो चुके हैं तो ये तरीका लग रहा है ना आपको अच्छा कोमेंट में जरूर बताना सेमी ओटोमेटिक में फुली ओटोमेटिक की तरह कपड़े दुल रहे हैं बहुती आसानी से दुल गए तीन तीन बाल्टियों का जंजट खतम ज्यादा निचोडने का बार बार निचोडने का जंजट भी खतम है ये देखिए कितना साफ हो गए हैं अच्छे से तो इस तर अ कुला करके डाल रही हो उसाथ में पानी चला दिया इसमेंगी ये सारे कपड़े मैं निच वड़ लेति हूँ ये देखिए आप देख सकते हो पानी गंदा बिल्कुल भी नहीं हुआ है और ये देखिए सारे मैंने निचोड लिये हैं और इनमें खुला पानी चला दिया है और ये पानी जो बचा है इसमें आप और कपड़े दो सकते हो मैं दोऊंगी बैक बगेरा है एक्स्ट्रा कपड़े है तो इनमें एक राउंड लगा देते हैं सुखाने के लिए और टैप को बंद कर देते हैं और थोड़ी देर बाद देखिए एक राउंड लग चुका है और ये अच्छे से सूख गए है और अच्छे से कलीन भी हो गए है ये आपके सामने है आप देख सकते हो कैसा लगा आज का वीडियो कोमेंट करके दरूर टाए अगले वीडियो तक के लिए बाई